नमस्कार, श्रीमद् Valmiki Ramayan अखंड पाठ में स्वागत है आप सबका। आज हम पढ़ेंगे सप्तनवतितमः सर्ग, अर्थात सत्तानवेवां सर्ग युद्धकांड से। सुग्रीव हैं युद्ध भूमि में और आज होगा सुग्रीव के साथ महोदर का घोर युद्ध तथा वध। तो चलिए प्रारंभ करते हैं आज का पाठ। हन्यमाने बले तूर्णमन्योन्यमते महामृधे सरसीव महाघर्मे सुपक्षीणे बभूवतुः। स्वबलस्य तु घातेन विरूपाक्षवधेन च बभूव द्विगुणं क्रुद्धो रावणो राक्षसाधिपः। प्रक्षीणं स्वबलं दृष्ट्वा वध्यमानं बलिमुखैः बभूवास्य व्यथा युद्धे दृष्ट्वा दैव विपर्ययम्। उवाच च समीपस्थं महोदरम् अनन्तरम् अस्मिन् काले महाबाहो जयाशा त्वयि मे स्थिता। जहि शत्रुचमूं वीर दर्शयाद्य पराक्रमम्। भर्तृपिण्डस्य कालोऽयं निर्वेष्टुं साधु युध्यताम्। अब उस महासमर में वो दोनों ओर की सेनाएँ परस्पर की मार काट से प्रचंड ग्रीष्म ऋतु में सूखते हुए दो तालाबों की तरह धीरे धीरे क्षीण हो चली हैं। अपनी सेना के विनाश और विरूपाक्ष के वध से राक्षस राज रावण का क्रोध दूना बढ़ गया है। वानरों की मार से अपनी सेना को क्षीण हुई देख दैव के उलट फेर पर दृष्टिपात करके युद्ध स्थल में उसे बड़ी व्यथा हुई। उसने पास ही खड़े हुए महोदर से कहा, महाबाहो, इस समय मेरी विजय की आशा तुम्हारे ऊपर ही अवलंबित है। हे वीर, आज अपना पराक्रम दिखाओ और शत्रु सेना का वध करो। यही स्वामी के अन्न का बदला चुकाने का समय है। अतः आज तुम अच्छी तरह युद्ध करो। एवमुक्तस्तथेत्युक्त्वा राक्षसेन्द्रो महोदरः प्रविवेशारिसेनां स पतङ्ग इव पावकम्। ततः स कदनं चक्रे वानराणां महाबलः। भर्तृवाक्येन तेजस्वी स्वेन वीर्येण चोदितः।
वानराश्च महासत्त्वाः प्रगृह्य विपुलाः शिलाः। प्रविश्यारिबलं भीमं जघ्नुस्ते सर्वराक्षसान्। महोदरः सुसंक्रुद्धः शरैः काञ्चनभूषणैः चिच्छेदपाणिपादोरु वानराणां महाहवे। ततस्ते वानराः सर्वे राक्षसैरर्दिता भृशम्। दिशो दश द्रुताः केचित् केचित् सुग्रीवमाश्रिताः। अब रावण के ऐसा कहने पर राक्षस राज महोदर ने बहुत अच्छा कहकर उसकी आज्ञा शिरोधार्य की और जैसे पतंग आग में कूद पड़ता है उसी प्रकार उसने शत्रु सेना में प्रवेश किया। सेना में प्रवेश करके तेजस्वी और महाबली महोदर ने स्वामी की आज्ञा से प्रेरित हो अपने पराक्रम द्वारा वानरों का संहार आरंभ किया। वानर भी बड़े शक्तिशाली थे। वे बड़ी बड़ी शिलाएँ लेकर शत्रु की भयंकर सेना में घुस गए और समस्त राक्षसों का संहार करने लगे। महोदर ने अत्यंत कुपित होकर अपने सुवर्ण भूषित बाणों द्वारा उस महायुद्ध में वानरों के हाथ, पैर और जांघें काट डाली। राक्षसों द्वारा अत्यंत पीड़ित हुए वे सब वानर दसों दिशाओं में भागने लगे और कितने ही वानर सुग्रीव की शरण में लौट आए। प्रभग्नं समरे दृष्ट्वा वानराणां महाबलम् अभिदुद्राव सुग्रीवो महोदरम् अनन्तरम्। प्रगृह्य विपुलां घोरां महीधर समां शिलां चिक्षेप च महातेजास्तद्वधाय हरीश्वरः। तामापतन्तीं सहसा शिलां दृष्ट्वा महोदरः। असम्भ्रान्तस्ततो बाणैर्निर्बिभेद दुरासदाम्। रक्षसा तेन बाणौघैर्निकृता सा सहस्रधा। निपपात तदा भूमौ गृध्रचक्रमिवाकुलं। तां तु भिन्नां शिलां दृष्ट्वा सुग्रीवः क्रोधमूर्छितः। सालमुत्पाटय चिक्षेप तं स चिच्छेदनैकधा।
तो वानरों की विशाल सेना को समर भूमि से भागती देख सुग्रीव ने पास ही खड़े हुए महोदर पर आक्रमण किया। वानर राज बड़े तेजस्वी थे। उन्होंने पर्वत के समान विशाल एवं भयंकर शिला उठाकर महोदर के वध के लिए उस पर चलाई। महोदर पूरे जोश में था और उस दुर्जय शिला को सहसा अपने ऊपर आती हुई देखकर भी महोदर के मन में घबराहट नहीं हुई। उसने बाणों द्वारा उसके टुकड़े टुकड़े कर डाले। उस राक्षस के बाण समूहों से कट कर सहस्रों टुकड़ों में विभक्त हुई वह शिला उस समय आकुल हुए गृध्र समुदाय की भांति पृथ्वी पर गिर पड़ी। उस शिला को विदीर्ण हुई देख सुग्रीव का क्रोध बहुत बढ़ गया। उन्होंने एक शाल का वृक्ष उखाड़ कर उस राक्षस के ऊपर फेंका, किंतु राक्षस ने उसके भी कई टुकड़े कर डाले। शरैश्च विददारैनं शूरः परबलार्दनः स ददर्श ततः क्रुद्धः परिघं पतितं भुवि। आविध्य तु स तं दीप्तं परिघं तस्य दर्शयन्। परिघेणोग्रवेगेन जघानास्य हयोत्तमान्। तस्माद्धत हयात् वीरः सोऽवप्लुत्य महारथात्। गदां जग्राह संक्रुद्धो राक्षसोऽथ महोदरः। गदापरिघहस्तौ तौ युधि वीरौ समीयतुः। नर्दन्तौ गोवृषप्रख्यौ घनाविव सुविद्यतौ। ततः क्रुद्धो गदां तस्मै चिक्षेप रजनीचरः। ज्वलन्तीं भास्कराभासां सुग्रीवाय महोदरः। तो शत्रु सेना का दमन करने वाले उस शूरवीर राक्षस ने, महोदर ने अपने बाणों से सुग्रीव को भी घायल कर दिया था। तभी क्रोध से भरे हुए सुग्रीव को वहां पृथ्वी पर पड़ा हुआ एक परिघ दिखाई दिया। उस तेजस्वी परिघ को घुमाकर सुग्रीव ने महोदर को अपनी फुर्ती दिखाते हुए उस भयानक वेगशाली परिघ के द्वारा उस राक्षस के उत्तम घोड़ों को मार डाला। अब घोड़ों के मारे जाने पर वीर राक्षस महोदर अपने विशाल रथ से कूद पड़ा और अत्यंत रोष से भरकर उसने गदा उठा ली। एक के हाथ में गदा थी और दूसरे के हाथ में परिघ। वे दोनों वीर युद्ध स्थल में दो सांडों और बिजली सहित दो मेघों के समान गर्जना करते हुए एक दूसरे से भिड़ गए। तदनंतर कुपित हुए राक्षस महोदर ने सुग्रीव पर सूर्य तुल्य तेज से दमकती हुई एक गदा चलाई।
गदां तां सुमहाघोरामापतन्तीं महाबलः। सुग्रीवो रोषतां राक्षः समुद्यम्य महाहवे। आजघान गदां तस्य परिघेण हरीश्वरः। पपात तरसा भिन्नः परिघस्तस्य भूतले। ततो जग्राह तेजस्वी सुग्रीवो वसुधातला। आयसं मुसलं घोरं सर्वतो हेमभूषितं। स तमुद्यम्य चिक्षेप सोऽप्यस्य प्राक्षिपद्गदां। भिन्नावन्योन्यमासाद्य पेततुस्तौ महीतले। ततो भिन्नप्रहरणौ मुष्टिभ्यां तौ समीयतुः। तेजोबलसमाविष्टौ दीप्ताविव हुताशनौ।
तो महोदर ने जब सुग्रीव पर गदा चलाई तो उस महाभयंकर गदा को अपनी ओर आती देख महासमर में महाबली वानर राज सुग्रीव के नेत्र रोष से लाल हो गए और उन्होंने परिघ उठाकर उसके द्वारा राक्षस की गदा पर आघात किया। वह गदा गिर पड़ी, किंतु उसके वेग से टकराकर सुग्रीव का परिघ भी टूटकर पृथ्वी पर जा गिरा। तब तेजस्वी सुग्रीव ने भूमि पर से एक लोहे का भयंकर मूसल उठाया, जिसमें सब ओर से सोना जड़ा हुआ था। उसे उठाकर उन्होंने राक्षस पर दे मारा। साथ ही उस राक्षस ने भी इनके ऊपर गदा फेंकी। गदा और मूसल दोनों आपस में टकराकर टूट गए और जमीन पर जा गिरे। वे दोनों वीर तेज और बल से संपन्न थे और जलती हुई अग्नियों के समान उद्दीप्त हो रहे थे। अपने अपने आयुधों के टूट जाने पर वे घूंसों से एक दूसरे को मारने लगे।
जघ्नतुस्तौ तदान्योन्यं नदन्तौ च पुनः पुनः तलैश्चान्योन्यमासाद्य पेततुश्च महीतले। उत्पेततुस्तदा तूर्णं जघ्नतुश्च परस्परं भुजैश्चिक्षिपतुर्वीरावन्योन्यमपराजितौ। जग्मतुस्तौ शमं वीरौ बाहुयुद्धे परन्तपौ। आजहार तदा खड्गमदूरपरिवर्तिनं राक्षसश्चर्मणा सार्धं महावेगो महोदरः। तथैव च महाखड्गं चर्मणा पतितं सः। जग्राह वानरश्रेष्ठः सुग्रीवो वेगवत्तरः। ततो परिताङ्गौ नदन्तावभ्यधावताम्। उद्यतासीरणे हृष्टौ युधि शस्त्रविशारदौ। दक्षिणं मण्डलं चोभौ सुतूर्णं सम्परीयतुः। अन्योन्यमभिसंक्रुद्धौ जये प्रणिहितावुभौ। स तु शूरो महावेगो वीर्यश्लाघी महोदरः। महावर्मणि तं खड्गं पातयामास दुर्मतिः।
तब उस समय बारंबार गरजते हुए वे दोनों योद्धा परस्पर मुक्कों से प्रहार करने लगे, फिर थप्पड़ों से एक दूसरे को मारकर दोनों ही पृथ्वी पर गिर पड़े और फिर तत्काल ही दोनों उछले और शीघ्र ही एक दूसरे पर फिर चोट करने लगे। वे दोनों वीर हार नहीं मानते थे, दोनों ही दोनों पर भुजाओं का प्रहार करते रहे। शत्रुओं को तपाने वाले वे दोनों वीर बाहु युद्ध करते करते थक गए। तब महान वेगशाली राक्षस महोदर ने थोड़ी ही दूर पर पड़ी हुई ढाल सहित तलवार उठा ली। उसी तरह अत्यंत वेगशाली कपिश्रेष्ठ सुग्रीव ने भी वहां गिरे हुए विशाल खड्ग को ढाल सहित उठा लिया। महोदर और सुग्रीव दोनों युद्ध के मैदान में शस्त्र चलाने की कला में चतुर तो थे ही, दोनों के शरीर रोष से प्रभावित भी थे। अतः रणभूमि में हर्ष और उत्साह से युक्त हो वे तलवार उठाए गरजते हुए एक दूसरे पर टूट पड़े। वे दोनों बड़ी तेजी से दाएं बाएं पैंतरे बदलते रहे। दोनों का दोनों पर क्रोध बढ़ा हुआ था तथा दोनों ही अपनी अपनी विजय की आशा लगाए हुए थे। तो अचानक ही अपने बल पर घमंड करने वाले महान वेगशाली तथा शौर्य संपन्न दुर्बुद्धि महोदर ने अपनी वह तलवार सुग्रीव के विशाल कवच पर दे मारी। लग्नमुत्कर्षतः खड्गं खड्गेन कपिकुञ्जरः जहार सशिरस्त्राणं कुण्डलोपगतं शिरः। निकृतशिरसस्तस्य पतितस्य महीतले तद्बलं राक्षसेन्द्रस्य दृष्ट्वा तत्र न दृश्यते। हत्वा तं वानरैः सार्धं ननादमुदितो हरिः। चुक्रोध च दशग्रीवो बभौ हृष्टश्च राघवः। विषण्णवदनाः सर्वे राक्षसादीनचेतसः विद्रवन्ति ततः सर्वे भयवित्रस्तचेतसः।
महोदरं तं विनिपात्य भूमौ महागिरेः कीर्णमिवैकदेशम्। सूर्यात्मजस्तत्र राजलक्ष्म्या सूर्यः स्वतेजोभिरिवा प्रधृष्यः। अथ विजयमवाप्य वानरेन्द्रः समरमुखे सुरसिद्धयक्षसङ्घैः अवनितलगतैश्च भूतसङ्घैर्हर्षसमाकुलितैर्निरीक्ष्यमाणः।
महोदर ने जब वो सुग्रीव के कवच पर अपनी विशाल तलवार दे मारी और उस कवच में जाके लगी हुई तलवार को जब वह राक्षस अपनी ओर खींचने लगा, उसी समय कपिकुंजर सुग्रीव ने महोदर के शिरस्त्राण सहित यानी मुकुट सहित कुंडल मंडित मस्तक को अपने खड्ग से काट लिया। मस्तक कट जाने पर राक्षस राज महोदर पृथ्वी पर गिर पड़ा। यह देखकर उसकी सेना फिर वहाँ दिखाई नहीं। महोदर को मारकर प्रसन्न हुए वानर राज सुग्रीव अन्य वानरों के साथ गर्जना करने लगे। उस समय दशमुख रावण को बहुत अधिक क्रोध आया और दूसरी ओर श्री रघुनाथ जी हर्ष से खिल उठे। उस समय समस्त राक्षसों का मन दुखी हो गया। उन सब के मुख पर विषाद छा गया और वे सभी भयभीत चित्त होकर वहाँ से भाग चले। महोदर का शरीर किसी महान पर्वत के एक टूटे हुए शिखर सा जान पड़ता था। उसे पृथ्वी पर गिराकर सूर्यपुत्र सुग्रीव वहाँ विजय लक्ष्मी से सुशोभित होने लगे। मानो प्रचंड सूर्यदेव अपने तेज से प्रकाशित हो रहे हों। इस प्रकार वानर राज सुग्रीव युद्ध के मुहाने पर विजय पाकर बड़ी शोभा पाने लगे। उस समय देवता, सिद्ध और यक्षों के समुदाय तथा भूतल निवासी प्राणियों के समूह भी बड़े हर्ष से उनकी ओर देखने लगे। इस प्रकार महोदर के वध के साथ हम श्री वाल्मीकि निर्मित आर्ष रामायण आदि काव्य के युद्ध कांड में सत्तानवेवां सर्ग पूरा करते हैं। इत्यार्षे श्रीमद् रामायणे वाल्मीकिये आदि काव्ये युद्धकांडे सप्तनवतितमः सर्गः। ॐ श्री सीतारामचन्द्राभ्यां नमः।